Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
Rajasthan में किसान एक तो पहले से ही कोरोना वायरस के लॉकडाउन की मार झेल रहे थे, वहीं अब टिड्डी दलों का आतंक किसानों को परेशान करने लगा है। राजस्थान में इस समय खतरनाक टिड्डी दल का आतंक चल रहा है। गुरुवार सुबह अजमेर के दौराई गांव और चंद्रवरदाई इलाके में टिड्डी दल को बड़ी संख्या में देखा गया। ये टिड्डी दल रास्ते में आने वाली हरियाली हरियाली को चट करता जा रहा है। वहीं संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक भारत में टिड्डियों का ये 26 साल का सबसे बड़ा हमला है और टिड्डियों का ये संकट मानसून के आने तक जारी रह सकता है। एक्सपर्ट्स बता रहे हैं कि अगर टिड्डियों के आतंक पर काबू नहीं पाया जाता है तो ये हजारों करोड़ रुपए की फसल को चट कर सकते हैं और इसी वजह से अब किसान परेशान हैं और उनके चेहरे पर मायूसी साफ नजर आ रही है। वहीं दूसरी ओर किसान टिड्डियों के आतंक से बचने के लिए और इन्हें भगाने के लिए नए-नए तरीके भी अपना रहे हैं। दौराई गांव में जब टिड्डी दल पहुंचा तो काश्तकारों ने पीपे बजाकर टिड्डियों को भगाने का प्रयास किया।
हमारे यहाँ पर ग्राम पंचायत दोरे में आज पाकिस्तानी टिड्डी दल का हमला हुआ और उसके बाद में पूर्व में भी एक बार यहाँ पर हो चुका है। और आज जब टिड्डी दल एक साथ टिड्डी दल ने करोड़ों की संख्या में गांव में प्रवेश करा तो सभी गांव वालों को हमने पहले ही सतर्क कर दिया था। और सतर्क करने के बाद में जैसे टिड्डी दल यहाँ पर आया और तुरंत ही जो है गांव वाले पीपे, बर्तन, डोल, जो जो जिसके हाथ में जो आया वो लेके यहाँ पर पहुंचे और सबने बजाया गया और सबको जो है टिड्डे को यहाँ से भगा दिया है। और टिड्डे यहाँ से अभी उड़ गई है, यहाँ से सब टिड्डे को यहाँ से भगाया जा रहा है। और कहीं पर आप देख रहे हैं धुआं भी, धुआं करके भी जो है टिड्डे को भगाने का पूरा प्रयास यहाँ पर ग्राम पंचायत दोरई में किया जा रहा है। और खेतों में जो किसान है वो पीपे लेकर पीपों को बिल्कुल तोड़ दिया है, पीपे बजा बजा कर, किसी ने थाली बजाकर, पीपे बजाकर, और जो जो जिसके जैसे हाथ में आया सामान आ रहा है, क्योंकि जो टिड्डी है ये शोर शराबे से टिड्डी भागती है, इसीलिए जो है इन टिड्डियों को यहाँ से भगाया है। और अभी भी जो है टिड्डियों के कुछ जो दल हैं वो खेतों के अंदर छिपे हुए हैं और फसल को नुकसान करने का प्रयास कर रहे हैं। ग्राम पंचायत दोरई, चंद्रभान गुजर।